आचिस वीडियों में हम 021 लड़ू को पाल के लिए वूलन ट्रेस बना कर तयार करने वाले हैं यहाँ पर हमने यह बीबी भूल ली है उस वाल की और यहाँ पर 5 नमबर हमने एक क्रोश रूट लिया है 3 mm क्रोश रूट यहाँ से हम सबसे पहले एक स्लिप नॉट बनाएंगे और इसे हम क्रोश रूट पर बान लेते हैं और अब यहाँ से हम 14 चैन स्टिश करेंगे तो यह चैन वन चैन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन 12 13 14 और अब यहाँ से जो फॉस्ट चैन है इसमें हम इससे स्लिप स्टिश से जोड देते हैं तो यह हमने स्लिप स्टिश बना दी है अब यहाँ से हम थ्री चैन स्टिश करेंगे यह चैन वान चैन टू और यह चैन थ्री अब यहाँ पर जो हमने थ्री चैन बनाई है सेम चैन में यहाँ पर सेम स्टिश में हम एक डबल क्रोशा और बनाएंगे यह दो दागी को हम क्रोश्य उपर लपेटेंगे सेम स्टिश से निकालेंगे अब हमारी पास क्रोश्यू остाट मे तीन लूप है पेरले यह दो लूप पूनेंगे फिर हम यह तो यहाँ पर जो हमने स्टार्टिग में 3 चैन स्टिश करीपी 2 double crochet इसे भी हम कानुट करेंगे तो यह हमनेे ऐे चैन में 2 double crochet बनाहए फर चैन में अब हम जाएंगे next चैन में फससा दूबल करोशर इसे हम साथ में Tut चाहेंगे इस तरह से इसके साथ ही और आप यहां से next chain में भी हमें बनाने हैं दो double crochet तो यह हमने बनाया एक same chain में यह हमने बनाई दो तो इसी तरह से हर chain में हमें दो दो double crochet बनाते हुए यह round हमें यहां तक complete करना है तो देखिए हमने यह first round यहां तक complete कर लिया है और अब यहां से जो starting में हमने 3 chain stitch करी थी तो 1, 2, 3 इसकी जो third chain है इससे हम इससे slip stitch लगा कर यहां से जोड देते हैं हमने complete कर लिया है और इस round में हमारे पास total हमारे पास 28 double crochet हमारे पास आ गये हैं तो अभी हमें आगे बनाना है तो अभी हमें आम होल के लिए यहां पर दोनों साइड में हमें स्पीस चोड़ना है जीरू नमर लडू कॉपाल बहुत ही चोटे होते हैं तो उनके लिए यह हो गया 14 यानकि 14 double crochet हमारे इस साइड आएंगे और 14 double crochet हमारे इस साइड आएंगे तो यहां पर हम four double crochet बनाएंगे और फिर six stitches हम यहां पर skip करेंगे armhole के लिए तो हम आपको बना कर दिखा देते हैं यहां पर सबसे पहले हम three chain stitch करेंगे तो यह one two और three इसे भी हम एक double crochet कांट क जाएंगे नेक्स्ट स्टिच में और यहां पर बनाएंगे नेक्स्ट डबल क्रोश्य आ यहां पर हमने चार डबल क्रोश्य बना लिए हैं अब यहां से हमें 6 stitches हमें छोड़नी है आम होल के लिए तो काउंट कर लेते हैं यहां से देखिए 1 2 3 4 5 6 6 हम स्किप करेंगे और यह जो 7 नंबर की यहां पर स्टिच है इसमें हम इससे डबल क्रोशे से जोड़ देते हैं तो यहां से हम इसमें डबल क्रोशे बना लेंगे इस तरह से की देखिए एक साइड हमारा आम गूल के लिए हम पर स्पीज बन गया है तो अभी येहां से हमें 4 इसमें और और स्टिच вол यहाँ इसמצाने यहां आपहर स्टो पर क्रोशर डवभी पार्ट में 55 अध्डबल क्रोशे हमें बनाने हैं तो यह मैं हमने यहां पर हमने बना लिया एट डबल क्रोशे यहां पर हमने बना लिया है अब यहां से फिर सी हम six stitches हम skip करेंगे दूसरे साइड के armhole के लिए तो यहां से यह देखे वन टू थी फोर फाइफ सिक्स करेंगे और यहां पर जो seven number की stitch है इसमें हम इसे double crochet से जोड़ देंगे तो यह हमने दूसरे साइड भी armhole के लिए आपर space बना लिया है और अब यहां पर हमें four double crochet बनाने है तो एक हमने बना लिया है यहां पर और यह हो गए हैं दो थीन और यह चार चार हमने पहले बना लिये थे तो टोटल हमारे आठ हो गए आठ हमारे यहां पर इस साइड हो गए और आठ इस साइड हो गए हैं तो अब यहां पर starting में जो three chain stitch करी थी इसकी third chain से हम इससे slip stitch लगा कर जोड़ देते हैं तो यह दोनों साइड बराबर से दबल क्रोशे भी आगये हैं हमारे पास में और आम होल भी हमने दोनों साइड में यहां पर बना लिया है तो यह चोली वाला पार्ट हमारा बनकर तयार हो गया है लड़ो गपाल के लिए यहां तक और अब यहां से हम नीची का घीरा बनाएंगे तो यहां से हम one two three chain stitch और यहां से हर स्टिच में हम दो दो डबल क्रोशे बनाएंगे देखिए यहां पर हमने जो three chain stitch करी है सेम स्टिच में हम एक डबल क्रोशे और बना लेते हैं दो हमने बना लिया है यहां पर तो यहां पर यहां पर chain three जो हमने stitch करी है इसमें हमें बनाना है दबल क्रोशे और यहां पर भी बनाएंगे दो डबल क्रोशे एक हमने बना लिया सेम स्टिच में यह दो हमने बना लिये हैं अभी हम जाएंगे नेक्स्ट स्टिच में यहां पर भी हमें बनाने हैं दो डबल क्रोशे एक बना लिया और हमने बनाएं दो डबल क्रोशे नेक्स्ट स्टिच द दो डबल क्रोशे नेक्स्ट स्टिच दो डबल क्रोशे और अभी देखिए यहां पर यह जो हमारा आम होल है इस साइट का तो यहां पर आम होल में यह जो स्पेस है यहां पर इसमें भी हम दो डबल क्रोशे बना लेंगी देखिए यहां पर इसमें बनाना है तो यह हमने बना मुत ओक्रोशए सब औ्हां से हम जाएंगे next stitch में इसमें लिए इस android अलाव कि तो इस इतरय से बनाती हुई हमें राउंड कंपलीट करना हैहा 鬍ज में दो डबल क्यों बनाएंगे इस साइट हो है यहां पर भी हमें दो डबल क्रो बनाने हैं और राउंड यहां तक हम complete करेंगे देखे यह round भी हमने यहां तक complete कर लिया है और अब यहां से जो starting में 3 chain stitch करी थी इसके 3rd chain से हम इससे slip stitch से joint कर देंगे round complete हो गए यहां तक यहां से फिर से 3 chain stitch करेंगे chain 1 2 3 और अब यहां से हर stitch में हम एक एक double crochet बनाते हुए यह round complete करेंगे next stitch में जाएंगे एक double crochet बनाएंगे next stitch में जाएंगे एक double crochet बनाएंगे तो हर stitch में एक एक double crochet बनाते हुए हम यह वाला round भी complete कर लेते हैं तो देखे हमने यह round भी complete कर लिया है और यहां से 3rd chain से slip stitch लगाकरी से जोड दिया है अब यहां से हम last round बनाएंगे border के लिए तो बदर वाला round बनाएंगे 3 chain stitch करेंगे chain 1, 2, 3 3 chain stitch करेंगे और same stitch में यहां पर जो 3 chain stitch करेंगे इसी में हमें 2 double crochet बनाने हैं तो यहां पर हम बनाएंगे यह 8 double crochet same stitch में 2 double crochet अब यहां से next stitch हम skip करेंगे और इससे जो next stitch है इसमें हम इससे slip stitch से जोड़ देते हैं फिर से three chain stitch करेंगे chain one two three same stitch में दो double crochet बनाएंगे यह one और यह two next stitch skip करेंगे और इससे next में हम इससे slip stitch से जोड़ देते हैं फिर से three chain stitch करेंगे chain one chain two chain three और same stitch में हम बनाएंगे दो double crochet तो इसी तरह से बनाते हुई हम यह border बनाकर त्यार कर लेते हैं तो दिखें यह round भी हमने यहां तक complete कर लिया है और यहां पर जो हमने three chain stitch करी थी इसकी यहां पर जो यहां पर 20 stitch है इसमें हम इससे slip stitch से जोड़ देते हैं एक chain stitch करेंगे और इस धागे को हम यहां से cut कर देते हैं तो इस तरह से यह dress हमने बना ली है और यह जो धागा हमने यहां पर cut कर रहा एक्स्ट्रा इसको हम यह back side है तो इसमें हम बुनाई में बबा देते हैं इसे दिखिए इस धागे को इस तरह से soya में डालेंगे them अब जाने तो प्रॉस से भी दबा सकते हैं इसको लेकिन अगर आप आप इस तरह से तब जाएगा इस तरह से पुनाई में दबा देते हैं तो यह हमने दबा दिया है और अब यहां से एक्स्टा धागे को ही Rush काikes कर देते हैं प errand mondo देखे बाक साइब से भी अब ही विए ब्रिपन गई है अगर आप चाहें तो बॉर्डर आप अलग कलर से बना सकते हैं यहां पर चोली के नीचे आप यहां पर भी डिजाइन डाल सकते हैं दूसरी कलर से जिसकी इसका लुक थोड़ा और अच्छा हो जाएगा लेकिन छोटी ड्रेस है बिल्कू तो आप सिंगल धागे से भी बनाए यहां से हम फोर चैन स्टिच करेंगे चैन वान टू थ्री फोर फॉर्स चैन में हम इससे स्लिप स्टिच लगा कर जोड देते हैं और अब यहां पर थी चैन स्टिच करेंगी हम चैन वान टू थ्री और यहां पर जो चैन फॉर स्पीस है यहां पर हमारे पास में इसमें हम टैन डबल क्रोशे बनाएंगे तो दागे कौन ग्रोश्यों परपेटेंगे और यह चैन फॉर जो स्पीस है हमारे पास इसमें से हम इस तरह से निकालेंगे इसे और यहां पर हम बनाएंगी 10 डबल क्रोशे तो यह हमने एक डबल क्रोशे बनाया दो तीन चर पाच्च्च्च्च्च् जह साथ आठ नव और यह दस डबल क्रोशिर बना लिए इस धागे को पकड़कर खीच देंगे जिसे की बीच में जो space है अची तरह से बंद हो जाएगा यहां से बंद हो गया अची तरह से और यहां पर starting में जो हमने 3 chain stitch करी थी इसके जो 3rd chain है इससे हम इससे slip stitch से joint कर देंगे first round complete हो गया second round बनाएंगे 2 chain stitch करेंगे chain 1 chain 2 और हर stitch में हम एक एक half double crochet बनाएंगे यह थागी को closer palpating है next stitch में जाएंगे तीन लूप हैं तीनों लूप हम एक साथ बनेंगे एक half double crochet बना लिया है और next stitch में बनाएंगे एक half double crochet इसी तरह से बनाती हुए यह round complete करेंगे तो यह round यहां तक complete करा और यहां पर starting में जो 2 chain stitch करी थी इसकी जो second chain है इससे हम इससे slip stitch से जोड़ देते हैं second round complete कर लिया है अभी हम लास्ट round complete करेंगे एक chain stitch करेंगे और हर stitch में हम एक एक single crochet बनाते हुए हम यह round complete करेंगे तो यहां से जाएंगे next stitch में और single crochet बनाएंगे तो हर stitch में इसी तरह से एक-एक single crochet बनाते हुए हम यह round complete कर लेते हैं तो यह round भी हमने यहां तक complete कर लिया है यहां पर जो हमने एक chain stitch करी थी इससे हम इससे slip stitch से जोड़ देते हैं एक chain stitch करेंगे और इस धागे को यहां से कट कर देते हैं और अब यह जो धागा है इसी हम back side में यहां पर बुनाई में दबा देते हैं तो देखी इसके भी हमने धागे दबा दिये हैं बुनाई में और अब हम इसे right side turn कर लेते हैं तो देखी यह हमारी cab भी बन कर तयार हो गई है जीरो नमर लड़ू को पाल छोटे से होते हैं तो उनको यह cab आसाने से आ जाएगी इसी तरह साप चाहें तो बड़ी cab भी बना कर तयार कर सकते हैं तो यह हमारी dress और यह matching के cab बन कर तयार हो गई है और यह हमारी zero number लड्डु कोपाल हैं बोती छोटी से लड्डु कोपाल होते ही रिखिए ये dress हम आपको पेना कर दिखा देखते हैं लड्डु कोपाल को दोनों साइड से पेना सकते हैं इस dress को इस साइड से भी जो भी पाड चाहिया वह आगे रख सकते हैं दोनों साइड से ग्राइन पर खाट को से बिल्कुल सेम डिजाइन बनी है देखिये से इस तरह से पहनाएंगे अजरी की बहुत ही आसानी से पहना सकते हैं ये ड्रेस अब एक नंबर लडू Kupal को भी ड्रेस पहना सकते हैं उनको भी ड्रेस आसानी से आजाएगे आ है और ही होगी मैचिंग की क्याप देखिए जीरो नमर लडू पॉपाल को यह ड्रेस बिल्कुल फिट आई है तो आप इस तरह से यह ड्रेस बना कर तयार कर सकते हैं अपनी चोटी से लडू पॉपाल के लिए और और जो कलर आपको पसंद हो उस कलर में आपनी ट्रेस बना कर तयार कर सकते हैं बहुती सिंपल और बहुती सुन्दर ट्रेस बनकर तयार हुई है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरू कीजिएगा और ने वीडियो दिखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरू कीजिएगा